नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Balmiki raj और आप देख रहे हैं Technical Miki. दोस्तों, पिछले क्लास में हम लोगों ने नाउन यानी कि संज्ञा के बारे में जानकारी प्राप्त की थी और आज हम parts of speech के दूसरे पॉइंट यानी कि pronoun सर्वनाम के बारे में जानेंगे कि सर्वनाम किसे कहते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेसन। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर ले। और मेरा पिछला वीडियो अगर अभी तक आपने नहीं देखा है तो मैंने ऊपर आई बटन पे उसका लिंक दिया हुआ है, आप उस लिंक पर क्लिक करके नाउन के बारे में जानकारी ले सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेसन। नाउन, pronoun मतलब सर्वनाम। दोस्तों, संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होने वाले शब्द को हम सर्वनाम कहते हैं, जो कि संज्ञा की महत्व को बढ़ा देता है। अगर हम उसे इंग्लिश में कहें तो a pronoun is a word which is use in place of noun, मतलब नाउन यानी कि संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होने वाला शब्द सर्वनाम कहलाता है। जैसे ही, सी, आई, यू इत्यादि। ये वर्ड क्या हैं? तो ये सभी जो है वो संज्ञा की विशेषता बताने वाले शब्द हैं। जैसे अगर हम एक सेंटेंस लें, जैसे कि Ramesh is my friend, he is a good boy, he is going to school now and his dad is a businessman. मतलब रमेश मेरा दोस्त है, वह एक अच्छा लड़का है, वह अभी स्कूल जा रहा है और उसके पिताजी एक व्यापारी है। अब यहाँ क्या है, तो यहाँ रमेश के बारे में बताया गया है पूरे सेंटेंस में, बट रमेश का नाम एक ही बार इस्तेमाल किया गया है और अगेन एंड अगेन रमेश का नाम रिपीटेशन नहीं किया गया है। उस रिपीटेशन को रोकने के लिए यहाँ पर ही, हिज का प्रयोग किया गया है। जैसे Ramesh is my friend, Ramesh एक मेरा दोस्त है, वह एक अच्छा लड़का है। यहाँ पर रमेश नहीं लिख करके यहाँ पर रमेश की जगह ही वर्ड का इस्तेमाल किया गया है, ताकि ही वर्ड जो है वह विशेषता बताता है रमेश का, यानी कि हम रमेश के बारे में ही बात कर रहे हैं कि वह एक अच्छा लड़का है। और यहाँ आप देखेंगे his dad is a businessman, और उसके पिताजी एक व्यापारी हैं। तो किसके पिताजी व्यापारी है? रमेश के। तो यहाँ रमेश न लिखकर यहाँ पर his word का इस्तेमाल यहाँ पे किया गया है। तो आपने देखा कि बार बार जो है किसी भी नाम की पुनरावृत्ति, मतलब बार बार आने से रिपीटेशन को रोकने के लिए हम लोग उसके बदले एक खास शब्द का प्रयोग करते हैं और उसी शब्द को हम लोग सर्वनाम कहते हैं। जैसे कि ऊपर आपने एग्जाम्पल पे देखा ही, सी, आई, यू, ओ इत्यादि।
दोस्तों, सर्वनाम के प्रकार, सर्वनाम के कुछ प्रकार भी हैं जिनका मोस्टली हम यूज़ करते हैं। तो सर्वनाम के प्रकार जानने से पहले कुछ एग्जाम्पल होंगे जो हम लोग डिस्कशन करना चाहेंगे क्लास में। जैसे सीता एक गायक है, वह गाना गाती है, इसका ट्रांसलेशन क्या होगा? तो Sita is a singer, she sings a song. Sita is a singer, Sita एक गायक है, वह गाना गाती है, शी सिंग्स ए सॉन्ग। मतलब सीता सिंगर है और वह गाना भी गाती है। तो यहाँ पर सीता का नाम जो है हम एक ही बार ले रहे हैं और दोबारा उसके नाम की जगह हम सी का इस्तेमाल कर रहे हैं। चलिए एक और वाक्य लेते हैं। Harish and Shivam are the best friends, they are going to their city. मतलब हरीश और शिवम, हरीश और शिवम दो मित्र हैं, वे अपने शहर जा रहे हैं। मतलब हरीश और शिवम दो मित्र हैं और वो दोनों ही शहर जा रहे हैं। तो हरीश और शिवम का नाम एक ही बार लिखा हुआ है और रिपीटेशन से बचने के लिए उसका जो है वहाँ पर दे शब्द का इस्तेमाल किया है, किया गया है। तो आप इस तरह से जो है आप सर्वनाम की पहचान भी कर पाएंगे। एक और वर्ड लेते हैं, जैसे कि अगर हम कहते हैं your sister is absent because she is ill, मतलब तुम्हारी बहन अनुपस्थित है क्योंकि वह बीमार है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है कि विशेषता बताया जा रहा है किसी को कि तुम्हारी बहन अनुपस्थित है, यानी कि your sister. तो your word लगाने से क्या होगा, तो वहाँ विशेषता पता चल गया कि किसी खास के बारे में कहा जा रहा है और वह बीमार है। तो शी is ill मतलब नाम न लिख करके नाम की जगह पे वहाँ एक सी शब्द का यूज हुआ है, एस एच ई। तो वह वो जो है उससे क्या होगा, तो उस वाक्य की विशेषता बता रहा है कि तुम्हारी बहन बीमार है क्योंकि वह बीमार है। तो दोस्तों इस प्रकार से जो है हम लोग सर्वनाम के वाक्य की पहचान करते हैं। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि सर्वनाम के कुछ भेद होते हैं, यानी प्रोनाउंस के कुछ प्रकार होते हैं, जिसको कि हम लोग personal pronoun, demonstrative pronoun, indefinite pronoun, interrogative pronoun और reflexive pronoun और relative pronoun कहते हैं। बेसिकली हम लोग ये छह प्रकार के जो सर्वनाम हैं उसका इस्तेमाल अधिकतर करते हैं। अगर हम उसे हिंदी से कहें तो पुरुषवाचक सर्वनाम, निश्चयवाचक सर्वनाम, अनिश्चयवाचक सर्वनाम, प्रश्नवाचक सर्वनाम और निजवाचक सर्वनाम और संबंधवाचक सर्वनाम। तो ये छह सर्वनाम के इस्तेमाल हम लोग करते हैं और इन सब में जो है वो खास वर्ड का यूज होता है, जैसे कि मैं, तुम, वह, वे, हम, यह, वह, कोई, कुछ, कौन, क्या, स्वयं, अपने आप, जो, सो, जैसे। जैसे कि आप नीचे देख सकते हैं, यहाँ इस भेद को हमने एक चार्ट के रूप में दिखाया है और वो सारे चीज़ लिखे हैं जो कि आपने यहाँ अभी अभी ऊपर देखा है। अब नीचे जो है हम यहाँ कुछ वर्ड जो है अलग से निकाल के लिख दिए हैं, और जैसे कि I, you, he, they, we, this, that, him, someone, some, who, what, himself, Yourself, who, so, whom और मे बी। तो ये सारे जो शब्द हैं ये सर्वनाम है और हम इन शब्द का ही इस्तेमाल करते हैं पुरुषवाचक, निजवाचक, निश्चयवाचक, अनिश्चयवाचक, संबंधवाचक और प्रश्नवाचक वाले जो है सर्वनाम में, प्रोनाउंस में, ठीक है। तो दोस्तों सर्वनाम के छह भेद होते हैं और इन छह भेद को आज हमने जाना। इसके अलावा भी इसके अलावा भी अगर हम pronoun को और बढ़िया से अगर हम डिफाइन करें तो जब हम पुरुषवाचक सर्वनाम की बात करेंगे दोस्तों, पहला है personal pronoun यानी कि व्यक्तिवाचक सर्वनाम, इसे हम पुरुषवाचक सर्वनाम भी कहते हैं। तो पर्सनल प्रोनाउंस में क्या होता है कि सर्वनाम होते हैं जो संज्ञा के स्थान पर प्रयोग हो किए जाते हैं, जैसे कि he, she, it, they, I, we, they, you इत्यादि। ये सब पर्सनल प्रोनाउंस यानी कि पुरुषवाचक या फिर आप व्यक्तिवाचक सर्वनाम से भी इन्हें जानते हैं। तो पहला हम एक वाक्य ले रहे हैं कि श्याम तुम्हारा मित्र है, वह भारत में रहता है, यानी कि Shyam is your friend, he lives in India. Shyam तुम्हारा मित्र है, वह भारत में रहता है। यहाँ पर श्याम का नाम दो बार न लेकर के हम एक बार वहाँ पर हम ही शब्द का यूज किए ताकि उससे पता चल जाए कि वह भारत में रहता है। मैं तुम्हें जानता हूँ, I know you. इसका मतलब जो है यहाँ आई वर्ड का इस्तेमाल करके जो है अगले के विशेषता को बता रहा है कि मैं तुम्हें जानता हूँ। उसी प्रकार से दे डोंट लिव हेयर, वे यहाँ नहीं रहते हैं। तो वे नहीं रहते हैं, ये किसी का नाम नहीं लिया जा रहा है, पर दे वर्ड का इस्तेमाल करने से क्या हो गया, पता चल जा रहा है कि किसी ये किसी व्यक्ति से रिलेटेड वर्ड है और हम उसके बारे में बता रहे हैं। अब अगर हम आगे बात करें कि प्रश्नवाचक सर्वनाम यानी कि interrogative pronouns के बारे में, तो ये प्रश्नवाचक सर्वनाम जो प्रश्न पूछने के लिए प्रयोग किए जाते हैं उसे हम interrogative pronoun यानी कि प्रश्नवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे कुछ वर्ड ऐसे होते हैं जिनका इस्तेमाल हम प्रश्न के लिए करते हैं, जैसे who, what, which, whose, whom आदि। ये सभी प्रश्नवाचक सर्वनाम है। अगर इससे रिलेटेड अगर हम कोई वाक्य बनाएं, वाक्य किस प्रकार से बनेगा, जैसे who is your English teacher, आपके इंग्लिश के शिक्षक कौन है। तो यहाँ पर हु शब्द का इस्तेमाल करके एक क्वेश्चन बनाया जा रहा है, यानी प्रश्न जो है क्रिएट हो रहा है। What is your name, आपका नाम क्या है। तो यहाँ पर वाट शब्द का इस्तेमाल हुआ है, तो ये एक प्रश्नवाचक सर्वनाम का उदाहरण है।
अगर हम इसके आगे जाएं तो अनिश्चयवाचक सर्वनाम के बारे में बात करते हैं, यानी कि indefinite pronoun. तो वे सर्वनाम जो किसी अनिश्चित व्यक्ति या वस्तु का बोध कराते हैं वे indefinite pronoun कहलाते हैं, माने अनिश्चित, ठीक है। जैसे कि एनी वर्ड हो गया, most, enough, few, little, one, other, है ना, ऑल, वन वगैरह जो वर्ड है ये जो है वो इनडिफिनिट प्रोनाउंस में आते हैं। जैसे nobody was present in the party, party में कोई भी शामिल नहीं हुआ था, नोबडी। तो इस तरह का जो वर्ड है नोबडी, ये हम इसको कहते हैं indefinite pronouns, माने अनिश्चित, कोई नहीं था। एवरीबडी नो हिम, हर कोई जानता है, लेकिन कितने लोग जानते हैं ये कोई नहीं बता सकता है, बट एक वर्ड है, सेंटेंस है एवरीबडी नो हिम, हर कोई जानता है उसे। एवरीवन लाइक हिम, हर कोई उसे पसंद करता है। अब यहाँ किसी एक व्यक्ति का नाम नहीं है, एवरीवन माने हर एक, तो यहाँ पर कुछ निश्चित नहीं है कितने लोग उसे लाइक करते हैं। तो इस प्रकार के जो सेंटेंस होते हैं, वाक्य होते हैं, वो indefinite pronouns के अंतर्गत आते हैं। अगर हम बात करेंगे relative pronouns की, यानी कि संबंधवाचक सर्वनाम, तो संबंधवाचक सर्वनाम क्या होते हैं? तो दो वाक्यों को जोड़ने का काम करने वाले, ठीक है, वर्ड जो होते हैं वो सर्वनाम कहलाते हैं, ये सॉरी रिलेटिव सर्वनाम प्रोनाउंस कहलाते हैं, ठीक है। तो दो वाक्यों को जोड़ने वाला शब्द कौन हो सकते हैं? तो उनमें से हो सकते हैं who, which, that, as, but, what इत्यादि। तो ये सभी इस तरह के वर्ड जो है वो आपके relative pronoun में आते हैं। जैसे कि हम एक वाक्य बनाते हैं कि this is the girl who work hard, यह लड़की है जो कठिन मेहनत करती है, यानी कि हार्ड वर्क करती है। तो यहाँ पर हु शब्द का इस्तेमाल करके जो है उसको सेंटेंस को जो है वो जोड़ा गया है आपस में। दिस इज ए गर्ल, यह एक लड़की है, ठीक है, दिस इज द गर्ल, ठीक है, यह लड़की। तो ये एक अलग वाक्य है और हु वर्क्स हार्ड ये दो अलग वाक्य हैं, ठीक है। वर्क हार्ड, तो यहाँ पर हु लगा के इसको जो है एक बना दिया गया है। के आगे हम पढ़ेंगे reflexive pronoun, यानी कि निजवाचक सर्वनाम। अब ये निजवाचक सर्वनाम क्या होते हैं? तो वे सर्वनाम जिनमें सेल्फ या सेल्फ्स सब जुड़े होते हैं वो निजवाचक सर्वनाम कहलाते हैं। जैसे myself, himself, yourself, themself इत्यादि जो वर्ड है वो सब आते हैं निजवाचक सर्वनाम में। जैसे अगर हम एक वाक्य बनाएं, शी हर्ट हर सेल्फ, वह खुद को तकलीफ पहुंचा रही है, मतलब खुद को तकलीफ, अगर कुछ ऐसा वाक्य बनाना जिसमें खुद का जिक्र हो या किसी और का जिक्र हो। आई बर्न माई सेल्फ, मैंने खुद को जला लिया। Shyam himself did it, Shyam ने खुद किया ये। तो इस तरह से जो है वाक्य जो है कहलाते हैं निजवाचक सर्वनाम, यानी कि reflexive pronouns.
Ram and Sita love each other, Ram और सीता एक दूसरे से प्यार करते हैं। तो यहाँ पर एक वर्ड का इस्तेमाल हुआ है ईच, एनोदर। और एनोदर क्या है, तो ये संबंध बताते हैं, ठीक है। तो इस तरह के जो वर्ड होते हैं उसे हम कहते हैं relative pronoun.
तो दोस्तों इस प्रकार से जो है वो सर्वनाम के छह भेद होते हैं जिनका उपयोग जो है हम अपने जो है सेंटेंस बनाने में करते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, जहां पर कि हम लोग parts of speech का जो है
पर कि हम लोग parts of speech का अदर टॉपिक जिसके की हम लोग विशेषण कहेंगे यानी एडजेक्टिव, हम लोग एडजेक्टिव के बारे में जानेंगे कि विशेषण क्या है। तो आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।